दर्म जाना में होने जारे ही प्रदेश की पहली ग्लोबल इंवेस्टर मीट के लिए केंदर सरकार भी प्रदेश सरकार को अभी तक 11 करोड की आर्ठीक मदद प्रदान की है मुख्य मंदली ने कहा कि 10 करोड रुपए केंदर सर केंदर सरकार भी प्रदेश जारे है और ये इवेंक पहली तरह का प्रदेश में होने जा रहा है CM ने कहा कि प्राइवेट इंवेस्मेंट से विक्कास पड़ता है जहांबे प्राइवेट इंवेस्मेंट हुई उस राजे को लाग हुआ है माजन की परिस्तितियों को देख कर ये काम कई बार कटिन भी लगता है क्योंकि निवेशकों का दिल जीतना आसान नहीं है लेकिन अन्य राजुन की तोलना में हिमाचल कई गुना बहतर है धरमशाला में प्रैसवात्ता में सिगम ने कहा कि बारे निवेशकों का दिल जीतना भी आसान नहीं होता हिमाचल में कानून दिवस्ता बहतर है शिक्षा में हम पहले पर्यवण में दूसरे हेल्फ में दूसरे और उद्ध्यमिता में देशवार में चोते सानबर हैं इतना आगे होने के बापचुद जब प्राइवेट इंगेस्मेंट के बारे में सोचा तो लगा के बाकी राजे कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं सियम ने कहा कि हमारी कनेक्टिविटी बढ़ रही है फोरलेन और एननेट पर काम हो रहा है परदेश में एक बड़े एरपोर्ट पर भी काम चल रहा है सियम ने कहा कि नई पहल करते धर्मचाला में 7-8 नमबर को ग्लोबल इंवस्टर मीट आयो जित की जा रही है जिसके लिए प्रधान मंतिरे नरेंडर मोधी और स्केंप्रिय मंतिरी मंतिरी अमिच्चा ने समय दिया है जोकि हमारे लिए गर्व की बात है साथ नमबर को ग्लोबल इंवस्टर मीट का ऊठगाटन करेंगे तथा आज नुवंबर को केश्यक्री मंत्री अमिच्छा स्मापन समरों में शिर्कत करेंगे CM ने कहा कि Global Investor Meet से पहले Investors से बात करनी के लिए देश के विभिन रज्य सहित दिदेशों का दोरा किया जिसका अच्छा रिस्पोंस रहा CM ने कहा कि पहले Investors यहां से परिशान होकर लोड जाते थी तो विशे में ऐसा ना हो इसके लिए Industry Policy में बदलाब किया गया Industry Policy 2019 में बदलाब किये कुछ नय जोड़ा बही Tourism Policy 2019 IOS Policy 2019 Power Policy 2019 IT Policy 2019 में बदलाब किये मुक्यमंत्री जेरामठाकों ने कहा कि Global Investor Meet ने विदेशों से आने बाले 200 निवेशक मेहमानों के लिए विशेश प्रबंद किये गई है गुरुनानक देब जी का 550 प्रकाश उत्चब देश ही नहीं पल की विदेशों में बड़ी दुन्धाम से मनाई जा रहा है उना में भी इसको लेकर सिक श्रदालूम ने शिरी आननपुर साहिब और सुल्टानपूर लोदी जाने बाले श्रदालूम के लिए चाय को पोड़े का लंगर लगाया गया जिसमें सैंकरों की दाजाद में पांसो पचास प्रकाश उत्चब में जाने बाले श्रदालूम ने ये लंगर खाया क्या इनकी माने तो ये एक बहुत बड़ा पर्भ है मालिक ने उन्हे सेवा का मुखा दियर है और बे संदतों की सेवा में दिन दात जुटे हुए है PM नेंदर मोदी ने धर्मशाला में हो रही Global Investor Meet के लिए 7 नमबर को आना है लेकिर उनके आगमन से एक दिन पहले ही एर फोर्स मेंस PM के चोपर की दर्मशाला में लेंडिंग करवा कर PM के आने की रहस्ल की PM नेंदर मोदी उद्गाटन समारों में भाग लेने के लिए 7 नमबर को दर्मशाला आएंगे लेकिन PM नेंदर मोदी के इंडिन एर फोर्स के बिसीस हलिकॉप्टर दर्मशाला सिंतेटिक ट्रैक में लेंड हुए इस दोरां शुक्षब विवस्ता के फुक्ता बंदोवस्त भी किये गए थे हालांकि हलिकॉप्टर में PM नेंदर मोदी सावार नहीं थे लेकिन उनके आने से पहले इंडिन एर फोर्स ने सिंतेटिक ट्रैक में PM के हलिकॉप्टर को लेंड करवाने का ब्रस किया इस दोरां सफल लेंड के बाद साइट को ओके कर दिया इस से पहले भी 27 दिसंबर 2008 को दर्मशाला पहुंचने पर PM मोदी के हलिकॉप्टर ने सिंतेटिक ट्रैक के मेंदान में ही लेंड किया था इस मरतबा कांगड़ा एरपोर्ट के साथ साइंग ग्राउंड और रक्कड हैलिपैर को भी कल्प की रूप में रखा गया है लेकिन स्टार्ट नमबर को PM का हलकॉप्टर धर्मशाला के सिंतेटिक मैदान में उतरेगा जहां से PM पलिस मैदान में पहुंचेंगे हिंदू संस्कृति में गाए को मा का दर्चा दिया गया है गोपा अस्कमी परव गाए माता को समर्फित है जिला सोलल में भी गोपा अस्कमी परव की दूम देखने को मिली लोगों ने पूजा अच्रकर गाए माता का आश्रिबाद भी प्रापत किया आपको बता दे कि इस दिन शिरी क्रिशन और गाय माता की पूजा करने से दन और सुप की प्राप्ति होती है बजर में कहा गया है कि ये शोदा मिया ने गोपा अस्मी पर पहले बार शिरी क्रिशन को गाय चराने के लिए बेजा था गोपा अस्मी अत्पद दीनु पूजा के लिए नंद महराज ने भगवान श्रीकिशों को गाय सराने के लिए बेजा था गोपा अस्मी पर पूजिन करने से भगवान परशन होते है उपासक को धन और शुक शमरिदी की प्राप्ति होती है और घर परिवार में लक्ष्मी का वास होता है बही आश्रियक गोशदन सोलन के कारकरम के सहयोजक अभिनाश शर्मा और अध्यक्ष परतीप ने बताया कि चार साल पहले इस गोशदन की स्तापना की गई थी जिसमें करीब सत्यव गाये हैं जो की लोगों दुआरा बे सहारा सरकों पर छोड़ी जाती हैं उनकी देखवाल की जा रही है बेही उनकी उनकी बताया कि गोवास्कमी के परपर लोगों ने गोव माता की पूचा की है उनकी ने कहा कि अभी तक उन्हें कोई सरकार सहाइता नहीं मिली हैं लेकिन बेल लोगों के सहयोग से गोव सदर को बहतर धंगों से चला रहे हैं झाल